नमस्कार, वेलकम टू आलाफू टार्गेट विधालोग ओफिसल यूटूब चैनल, माई नेम है शिवानन दूबे, आज हम लोग आप उसे डिस्कस करेंगे मैट्स, तो आप लोग को पता इस्टेंट्स की CGL की 20,000 वेकेंसी पहली बार आई है, जो की अगर आप लोग 6 मन त सिखते हैं और P में क्या क्या questions कैसे कैसे बनेंगे, देखो नोटिफिकेशन में इस टाइब का स्लेबस दिया गया है, नोटिफिकेशन में ऐसी स्लेबस दिया गया है कि पहले the questions will be designed to test of ability, appropriate use of numbers, यानि numbers का use कैसे करोगे, and number sense of the candidate, the scope of the test will be computing of whole numbers, decimals, fractions and relationship with being numbers, it means पहला क्या दि decimal वाले numbers हुए, या number system में आप लोग पहले unit digit find करते हो, number आप zeros find कर सकते हो, या रेमेंडर theorem, यानि जितने concepts बन सकते हैं number system में, basic concepts वाले वो सारे number system में पूछे जा सकते हैं, ये सारा numbers को present करने का तरीका है, decimal form में, ये सारे हम लोग discuss करेंगे, आचा, next देखोगे, percentage, ratio and proportion, square root, average, interest का मतलब, simple interest and compound interest, profit and loss, discount, partnership business, mixture and delegation, time and distance, time and work, इतने topic आप लोग समझें, ये arithmetic के आएंगे, यानि सीजल में जो मैस आता हो, उसे two part में divide करता हो, पहला part क्या होगा, ये arithmetic होगा, यानि अंगलित वाले portion, पहला arithmetic, दूसरा advanced topic होगे, advanced का मतलब आप कि जो हम लोग स्कूल में प SCF हुआ, या algebra हुआ, टिगना mentory हुआ, या mensuration के questions, geometry questions, वो सारे किसमे advance में आ जाते हैं, तो arithmetic का portion सिर्फ इतना आएगा, percentage, ratio and proportion, square root, यानि थोड़ा सा आप लोग को slabber सागत देखो, तो arithmetic का complete topics नहीं आएंगे, यानि कुछ topic को neglect किया गया है, इतने ही topic सिर्फ आएंगे, प्र number system हुआ, next, basic algebra, identity of school, algebra and elementary, search and graphs, linear equations, यहां से देखोगे, तो कहने का मनल, algebra का जितने भी portion है, algebra में आप लोग क्या करते थे, formula वाले questions लिखते थे, और उससे जो value को relate करके, value find करना था वाले questions थे, और basic search से indices वाले questions आप लोग लिखते थे, वो सारे इसमें आ सकते हैं, next, देखो similarity, यह किस, आप लोग किसमें पढ़ते थे, centers, या congruency का मतलब वा, कि आप लोग सर्वांग समता को, या similarity का मतलब समरूपता को, यह सब किसमें हम लोग पढ़ते थे, यह geometry वाले portion में पढ़ते थे, तो geometry वाला part यहां पे है, next, circle and squad, card वहला सब जीवा हुगर, हम लोग किसम कि square हुए, या rectangle हुआ, या polygon हुआ, जितने सारे types के, यहां diagram बन सकते हैं, और area उसका find कर सकते हो, वो सारे 2D और 3D diagram में है, वो दिया भी गया है, तो उन diagram में से, कौन सा ज्यादा basically पूछा जा सकता, वो सारा यहां पे दी दिया गया है, कि polygon से आएंगे, circle से आएंगे, right prints मे देखोगे, कि, टिक्डा मेंटरी वाले भी कुछ basics, जो radian, अगरा में value निकालने के लिए आएंगे, वो सारे आएंगे, और last में, DI का portion देखोगे, pie chart, bar graph, and frequency polygon, and histogram, यह DI का part हुआ, तो कहने का मतलब, जो pre में questions आएंगे, आप लोग confirm है, pre में कितने questions आएंगे, notification आप लोग 2021 की बात करो, 2020 की बात करो, 19 की बात करो, अगर on an average निकालते हो, तो 40% questions, यानि 40% 40 to 50% questions, सिर्फ और सिर्फ अर्थमेटिक वाले portion से, यानि सिर्फ इतने ही वाले portion से आते हैं, यानि percentage ratio इन सब से, और अगर हम pie chart, bar graph को भी arithmetic में count करें, इन से आते हैं, यानि 40 to 50 questions, अर्थमेट में इन सब topics है, and ये chart वाले questions से आएंगे, यानि अगर 25 questions आ रहे हैं, तो ये most probability है कि 12 to 15 questions, यानि 12 से 15 questions इन ही से आएंगे, remaining जो 10 to 12 questions बचेंगे, वो इन सब से, यानि advance वाले से, advance से जैसे number system और LCM, SCF, इससे definite है, 1 से 2 questions हर बार आता ही आता है, 2 से 3 भी बन जाते हैं, कभी-क सब ही, next में देखोगे, mensuration की अगर बात करो, mensuration and geometry, mensuration and geometry को include करके आप लोग समझोगे, इससे 3 to 4 questions आते हैं, geometry के सारे type, सारे part जो भी होँगे, और mensuration के सारे part, उन से 3 to 4 questions आते हैं, next में trigonometry और उसकी identities and algebra, trigonometry से 1 से 2 questions आते हैं, and algebra से 1 से 2 questions आएंगे, यानि सभी topic से 1 से 2 questions आन नहीं आने हैं और प्री में इतने tough questions नहीं आंगे अभी तक जो है आप लोग देखे होंगे बहुत आसान से questions आते थे अगर इसके पहले आप लोग पूरा एक बार मैस की preparation किया होंगे अच्छे से तो कहीं नहीं बहुत आसानी से questions को solve कर सकते हैं तो tough नहीं रहेंगे बस हमें क्या करना सारे topics हो बिलकुल easy way में समझना है और सारे उस पे जितने type of questions बनते हैं वो solve करने हैं तो यह pre-cast levels हुआ नेक्स देखोगे जो pre में आप लोग topic पढ़ोगे उसी का use मेंस में भी आप लोग करोगे अच्छा मेंस में क्या है इस बार SSC CGL ने बहुत change कर दिया है पहले क्या था मेंस में 100 questions आते थे मेंस में सिर्फ math आता था and reasoning math and English आता था math 100 questions to 100 के marks के आते थे और English 200 questions 200 marks के आते थे तो अब जो है ऐसा नहीं है कि पहले जैसा था वैसा भी भी अब पूरा change कर दिया गया अब ऐसे आगा tier 2 में तो part 1, part 2, part 3, part 1 में math और reasoning एक साथ 30 questions कौन के रहेंगे 30 questions reasoning के रहेंगे तो पहले reasoning आती भी नहीं थी लेकिन अब these questions include कर दिया गया यह notification में आप लोग देख वीज नहीं दिया है कि पहले number system से आएंगे number system में सारे type यह दिये होंगे next fundamental mathematical operation से same होई percentage, ratio and proportion, यहाँ पर square root, compound interest, simple interest, profit and loss, सारे questions जो arithmetic में pre में दिये हैं वही सारे यहाँ भी दिये हैं, कहने का मतलब अगर आप लोग arithmetic pre के लिए पढ़ रहे हो तो mains के लिए भी साथ-साथ preparation करते रह होगे, क्योंकि pre और mains में सिर्फ इतना difference होगा, pre में जो questions of level होगा, वो moderate होगा, और थोड़ा सा ऐसा हो सकता है कि mains में उससे high level हो, यानि क्योंकि questions कम होंगे, 30 questions होंगे, अब 30 questions में यहाँ भी मान के चलोगे, जो यह portion है, तो यहाँ भी इसका बहुत important role रहने वाला है, इसी स आप लोग देखोगे, 40 questions, 40 percent questions तो आएंगे ही आएंगे, यानि अगर 30 questions है, 30 questions का 40 percent कितना होगा, 12 questions, तो यह मान के चलोगे कि 12 to 15, यानि 12 से 15 questions, अर्थमेटिक के मेंस में इस बार भी आने के chances हैं, तो कहने का मतलब यह आसान से topic हैं, जो आप लोग बजपन से पढ़ते आ र formula से, और preparation कर रहे हैं, वहाँ भी आप लोग पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, तो कहने का मतलब एक बार हम लोग बहतर तरीके से पढ़ने, वो pre के लिए भी होगा, और mains के लिए भी होगा, और यह सिर्फ logic concept based होते हैं, पहले आप लोग formula से पढ़ते थे, अब हम लोग जो है, let करके कैसे easy way में समझेंगे, यहां discuss करेंगे, okay, next देखो algebra, algebra same, basic algebra, identities, school algebra and elementary starts and indices, देखिए, अब क्या है, algebra के questions थोड़े से maybe, इस बार mains में tough हो सकते थे, क्योंकि पहले क्या था, अगर algebra 100 questions में आप लोग देखोगे, 8 to 10 questions, यानि 8 से 10 questions, algebra क्या थे थे, अब 8 से 10 questions में, 5 to 6 questions बह बच्चा preparation करने वाला है, वो भी solve कर लेगा, लेकिन 2 से 10 questions बहुत tough होता था, अब बहुत tough होता था, इसका मतलब है, कि जो SSC का topper बच्चा है, मतलब जो अच्छे से match पड़ा, वही solve कर पाता था, जो normal preparation जिसकी वो नहीं solve कर पाता था, तो कहने का मतलब यह हुआ, कि अब क एतर तरीके से पढ़ने ही पढ़ने हैं, क्योंकि mains में जो 2 से 3 questions, suppose algebra से आ गया, तो यह जरूरी नहीं कि वो easy ही आए, वो tough भी आ सकता है, यानि आप लोंको easy, moderate or tough, तो पूरा overall algebra या overall सारे topics detail में पढ़ने हैं, क्योंकि questions तो कम रहेंगे, लेकिन question का label tough हो सकता है, कहां से पू ही हो सकता, change कर सकते हैं, इसलिए तो जो भी आप लोग topic पढ़ोगे, बले उससे एक से दो questions आएगा, बट हम लोग complete topic पढ़ेंगे, जिससे कोई भी question आए तो हम exam में solve कर सकें, आचा, next देखोगे, अचा, algebra के आएंगे, next, algebra के बाद आप लोग देखोगे, ऐसे दिया गया, geometry के portion, geometry में, elementary geometry, figures, fact, यह सारे जितने भी geometry हम लोग schooling में पढ़ते थे, यानि आप लोग 9th चेंज में पढ़े होंगे, और वही सेम यहां पे रहेंगे, congrency, similarity, triangle, circle, chord हुआ, tangent, यह आप लोग 9th में पढ़ते थे, angle, substance हुआ, chord of circle हुआ, common tangent, two or more circles हुआ, यह सारे आप लोग पहल करेंगे, यह आसान होता है, सिर्फ formula ways होते है, थोड़ा सा आप लोग concept ध्यान देना है, बहुत easy way में, geometry सबसे आसान होती है, आचाए, mensuration देखो, mensuration में maximum formula है, maximum formula है, बस हम आप लोगो ऐसे discuss करेंगे, कि formula याद कैसे करोगे, बस एक अगर diagram को, आप लोग दूसरे diagram से connect करोग तो कैसे उस formula को generate करोगे, यह सब हम लोग discuss करेंगे, फिर्याल बहुत easy way में, यह भी आप लोग solve कर सकते हो, कि यह सब fix होते हैं, जैसे geometry, mensuration होई, इसमें कुछ change नहीं होना है, इसमें बस digit change कर देंगे, formula हमेशा होई लगना है, थोड़ा बहुत change कर सकते हैं, यानि अगर आ यहाँ change नहीं हो, हम fix होते हैं, आचा, trigonometry आप लोग 9, 10th और 12th में भी आजकल आगे वही चीजे, तो 9, 10th में जो पढ़ते थे basic उसके angles वाले questions, या जो है, complementary height and distance वाले questions आप लोग पहले 10th में पढ़ते थे, वो सारे यहाँ पे आंगे, standard identities, sin, theta, cos, 2, theta, यानि formula वाले questions, वह होता असानी से आप लोग बिदिन 10-15 seconds में solve कर लोगे, तो वो जब questions discuss करेंगे, देखोगे, अचा, एक और देखो, statics and probability, इस बार probability जो है, तो इसमें दिया है, advanced वाले में, probability और statics वाले भी कुछ questions आएंगे, और इससे देखिए, हर बार यहाँ देखो, major of pandemic, किस साल, median अले भी आते थे, अलग अलब probability question हुए, या frequency वाले questions हुए, तो अभी भी आएंगे, और यह बहुत important questions होने वाले हैं, क्योंकि यह थोड़ा सा different, लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि जब seizure का paper देते हैं, तो लोग क्या करते हैं, histogram हुआ, chart हुआ, या probability को बिलकुल ignore करते हैं, लेकिन अब आप लोग ध्यान देजिएगा, कोई भी topic ignore नहीं करना है, जितने भी यहाँ slabas के part हैं, जो भी topics दिये हैं, उसको सब आप लोग को अच्छी तरीके से आना चाहिए, क्योंकि ध्यान देगा paper, देने से पहले paper में आता क्या है, यह बहुत important है, कि आप क्या करते हैं, स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, सारा complete पढ़ लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं, हम concept wise बढ़ेंगे, और question जैसे previous year में कैसे SSC में questions आते हैं, वो देखेंगे, main pattern, यानि SSC का pattern के coding आप लोग को पढ़ना है, यह नहीं कि आप लोग जो RSA गुरार अठारी सारे questions लगाते हैं, हाँ सारे questions लगाते हैं, लेकिन concepts अब के अलग अलग होंगे, तो हमें concept wise, SSC वाले concept पे questions यहां पे ध्याम देने हैं, चले, देखेगा, तो आज हम लोग देखेगा, कि जो discuss करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग arithmetic discuss करेंगे, क्योंकि advanced का topic है, advanced में number system के कर बात क तो थोड़ा से lengthy topics है, और बहुत सब conceptual topic है, जैसे number system हुआ, या LCM, SCF हुआ, या mensuration हुआ, ये सारे formula based हैं, और थोड़ा सा tricky approach वाले हैं, और जो ज़्यादा आप लोग अभी तक जो पढ़ते आ रहे हो, कहने का मतलब आप लोग 8th, 9th, 10th में इंसम में भी पढ़े होंगे, औ और basic quiz exam दे रहे होंगे, जैसे percentage हुआ, profit loss है, ये सभी लोग थोड़ा बहुत basic पता होगा, तो वही हम लोग discuss करेंगे, क्योंकि वह सबसे आसान questions होते हैं, और आप exam में 12 to 15, यानि अगर pre की बात करो, 25 questions में 12 to 15 questions, arithmetic की आएंगे, means भी ऐसे 30 questions में 12 to 15 questions, confirm रहने वाले हैं, तो थोड़ा आसान होते हैं, तो पहले हम लोग जो है, वहां से start करते हैं, चलिए, हम लोग discuss करेंगे percentage, लेकि percentage से अगर आप लोग pre की बात करो, अभी हम लोग यहां pre को ध्यान में रखके, pre और means दोनों को ध्यान में रखके discuss करेंगे, लेकिन mainly focus pre का रहेगा, means में उससे सारे questions attached रहेंगे, तो चलो देखोगे, percentage की बाप करो, percentage से season में, एक से दो question definite आएगा ही आएगा, अगर आप percentage क्लियर है, तो percentage के थुरू आप लोग जितने भी arithmetic के topic अभी आप लोग देखे थे, जैसे profit and loss हुआ, simple interest, compound interest, इन सबसे आप लोग connect कर सकते हो, तो percentage एक तरीके से, यह लिए लगाने ही पड़ेंगे, और अगर percentage आप लोग clear हो गया, तो आप लोग by concept से भी solve कर सकते हो, तो चलिए आए हम लोग पहले percentage के concept को discuss करते हैं, तो percentage का, मतलब आप लोग confirm है, percent, यानि percent का मतलब, per means क्या होगा, one, आप लोग clear है, per means क्या होगा, one होगा, and send means क्या होगा, and send means क्या होगा, hundred, वैसे हिंदी में देखो, प्रतिसत, प्रति का मतलब एक होगा, और सत का मतलब क्या, 100 होगा, यानि इसका मतलब 100 का एक भाग, तो कहीं भी percentage लगा होगा, ध्यान रखेगा, कहीं भी प्रतिसत, यानि percentage लगा होगा, तो उसका मतलब, उसकी value क्या होगी, one by hundred होगा, क्योंकि इसके साथ one तो लगाई होगा, यानि one percent का मतलब हुआ, 100 का एक भाग हुआ, तो ऐसे five percent का मतलब क्या हुआ, 100 का five part हुआ, तो कुछ भी यहाँ पे कोई number आप लोग ले लो, जैसे n, n means क्या हुआ, two, three, four, five, any number, तो अगर n के, यानि किसी number के साथ percentage लगा है, इसका logical मतलब आप लोग क्या समझोगे, n percentage का मतलब one by hundred, यानि hundred का n part, यह समझा denominator में hundred से multiply कर देना है, सबोज यह fraction के form में कोई variable लिखा हो, a upon b percentage लिखा है, तो इसे आप लोग क्या लिखोगे, a upon b जैसे वैसे, और percentage के place पर क्या लिखोगे, one by hundred से multiply कर दो, यानि denominator में hundred से multiply कर यह must है, तो सिर्फ क्या होगा, percentage का मतलब, सोका हो कितना भाग है, यह आप लोग समझ रहे हो, आचा, next आप लोग बूल जिया जा, जैसे इसी को value के form में लिखे, 75% है, तो 75% है आप लोग लिखो कैसे, 75 by hundred, यह ऐसे लिखोगे, 75 by hundred, आप देखो 75 by hundred है किस format में हो गया, या यह percentage का format था, और यह किस format का हो गया, यह fraction का, यह भिन का format हो गया, तो भिन जब दी कोई लिखी जाएगी, तो वो किस proper way में, यानि वो proper way का मतलब, P upon Q के form में लिखे जाएगी, यानि P upon Q के form में, fraction का definition क्या होगा, P upon Q के form में लिख सकते हैं, जिसका denominator क्या होगा, 0 नहीं कि 75 by 100 का least form क्या होगा, 25 3 जा, 25 4 जा, यानि आप लोग 75 by 100 को क्या लिख सकते हो, 3 by 4 ही लिख सकते हो, तो जैसे 75 percent 100 का 75 part था, वैसे 3 by 4 क्या होगा, यानि 4 का 3 part ऐसे बना, आचा, नेक्स देखोगे, 37.5 percent लिखा है, तो 37.5 percent means हुआ, अगर आप लोग इसे convert करना है, fraction में, त 37.5 ऐसे, percentage के place पर क्या करोगे, divide by 100, यानि percentage के place पर 1 by 100 का मतलब, divide by 100 कर दोगे, अब इसको एक तरीका ये भी लिखने का सही है, लेकिन कोशिस करेंगे, जब हम numerical value के साथ इसे connect करते हैं, कोई value find करना होता, तो हम इसे least form में लिखेंगे, तो easy बन जाएगा, यानि हमें calculation आसा आसानी से solve कर सकते हैं, okay, देखो 37.5 को fraction कैसे करेंगे, decimal आटा होगे, 25, 1 जा, 25, 5 जा, 25, 4 जा, 0, 5 से, 5, 3 जा, 5, 8 जा, यानि इनकी value कितना हुआ, 3 by 8, यानि 37.5 percent को, आप लोग 3 by 8 fraction में बोल सकते हो, और अगर 100 नीचे रखोगे, तो इस form में बोल सकते हो, okay, last देखोगे, next ऐसे, जैसे suppose 66 whole 2 by 3 percentage लिखा है, तो आप लोग क्या करोगे, simple, अभी पहले हम 66 whole 2 by 3 mixed fraction में, तो mixed fraction क्या, उसे हम fraction में पहले convert करेंगे, A upon B के form में, तो 66 को 3 से multiply करेंगे, कितना हुआ, 198, plus 2 कितना, 200, यानि 200 by 3 percentage के place पर 1 by 100, यानि denominator में 100 से multiply कर दो, यहां से देखो, this cancel, this cancel, तो finally, यह क्या बन जाएगा, 2 by 3, तो आप लोग 66 whole 2 by 3 को क्या लिख सकते हो, यानि 2 by 3 fraction के form में लिख सकते हो, तो अभी हम लोग यह सीख रहे है, percentage क्या होता है, तो percentage का सिर्फ मतलब हुआ कि 100 का 1 भाग, अगर किसी value के साथ लगा होगा, तो इसका मतलब, वो 100 का value उतना भाग ह जैसे N, A upon B के साथ लगा होगा, तो इसका मतलब 100 का A भी भाग यह है, 75% लगा होगा, तो 100 का 75% है, least form में करो, इसका मतलब यह 4 का 3 भाग, तो जो denominator वाली value है, इसका मतलब complete whole को परजन करती है, यानि 4 का 3 भाग, whole को परजन करेगी, वैसे 36 का मतलब 100 का 36 भाग, और इसे whole को परजन करेगा, तो 8 का 3 भाग, ऐसा बोल सकते हो, वैसे 36 का 3 का मतलब 100 का 36 का 3 भाग, यानि इसका मतलब 3 का 2 भाग, clear है, तो आप लोग अभी यह सिर्फ समझ रहे हैं, कि जहां भी percentage लगा होगा, तो उसके place पर 1 by 100 आप लोग लिख सकते हो, चली, अब हम लोग देखें में हम इसलिए convert करते हैं, कि अभी आप लोग देखोगे, किसी value का हमें, माल लिजे, ऐसे बोल दिया जाए, 6400 का 40% पाइल करना है, तो 40% 40 by 100 ना लिखकर, उसे अगर हम least form 2 by 5 कर देंगे, तो calculation में भी आसान हो जाता है, तो इसलिए हमें जो percentage वाली value है, उसे पहले according to calculation, यान इसे first value देखोगे, हम ऐसे लिख दें, 65% यानि 65% है, इसे हमें किसमी convert करना है, fraction and decimal, इसे पहले आप लोग fraction में convert करिये, यानि win का मतलब हुआ, पी अपान क्यू least form में, दूसरा इसे decimal, यानि 10 मलों में convert करिये, ओके, आप देखो 65% को आप लोग क्या लिखोगे, 65 by 100, by 100 means percentage क इसे place में किया, इसका मतलब यही हुआ, अब आप लोग देखो सबसे पहले, अगर fraction में convert करना है, तो इसका मतलब वो least fraction की बात करना है, fraction का, तो ये भी है, 65 बड़ा सौ भी fraction ही है, win है, लेकिन जब भी आप लोग fraction लिखते हो, तो क्या करतो, always, वो least form में लिखोगे, तो इ कोई value decimal में convert करना है, तो अगर denominator में 10 हो, 100 हो, या 1000 हो, तो easy way में convert हो जाएगा, जैसे ये denominator में 100 है, तो 100 से अगर divide करो, तो right hand side से 2 decimal लगा दो, यानि decimal में directly कितना हुआ, 0.65, ठीक है, और यहाँ 0 लगा दो पहले, देखने में अच्छा लगे, इसका कोई मतलब नहीं, decimal में इ और ली यासे समझ जाओ, 25 by 100, यानि 0.25, decimal में oral convert कर सकते हूँ, अच्छा, fraction में करना है, तो जो भी least form mean में common value को कट करोगे, तो 5, 13 और 5, 2, 20, यानि 13 by 20, fraction में इसकी value हो जाएगी, clear है, next आप लोग देखोगे, कोई और value लेते हैं, 112.5%, देखिए, अभी कोई trick नहीं, अभी simple आप लोग यह समझ रहे हो, percentage हटा रहे हो, percentage हटाने के बाद उस value को किस में convert कर रहे हो, उस value को fraction में convert कर रहे हो, decimal में convert कर रहे हो, according trick नहीं, बिल्कुल basic से अभी आप लोग convert कर रहे हो, अभी trick से भी अम लोग discuss करेंगे, देखो इसको आप लोग क्या लिखोगे, 112.5 by 100, ऐस कर दोगे, अब अगर decimal में convert करना, देखो नीचे 100 से भाग कर रहे हो, तो right hand side से क्या करना, दो पे और decimal में लगा दोगे, जैसे एक decimal ता लेडी है, तो 2 0 को जैसे ही क्या हो जाएगा, 1.125, यह decimal में convert हो जाएगा, clear, अच्छा, इसी को अगर आपनों को fraction में convert करना होगा, तो least form में करो, देखो 0 हटाओगे, यहाँ point आओगे 0 बहाद होगे, 25 यहाँ से 25 4 जा, 25 5 जा, 25 4 जा, यहाँ 0, 5 9 जा, 5 8 जा, यहाँ आप लोग इसे fraction में क्या लिच सकते हो, 9 by 8, ऐसे fraction लिच दोगे, तो simple ही समझेगा, कोई value अगर percentage में दिया, तो percentage हटा कर, आप लोग decimal में औ दोनों convert कर सकते हो, अब इसका use क्या है, अभी हम लोग देखेंगे फिलाल, अभी convergence सीख रहे हैं, अचा एक और example लेते हैं, जैसे ऐसे दे दिया गया, कि 266 hold 2 by 3%, ऐसे दिया है, 266 2 by 3%, ऐसे दिया, तो आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले देखो 266 hold 2 by 3, इसको क्या प्रॉपर वे में लिखो न, यानि भिन के फर्म में लिखो, प्रॉपर वे का मतलब भिन के फर्म में पहले लिखोगे न, 266 को 3 से multiply करो, 200 का 3 गुना कितना 600 हुआ, 266 का 3 गुना कितना 198 हुआ, यानि यहां कितना हो जाएगा 800 हो जाएगा, दो और रैट करोगे, यहां 750 प् तो कहने का मतलब 100 की वजा से, आप लोग यहां पे 2 0 भी कैंसल आउट कर सकते हूँ, चलो यहां कैंसल पहले ही कर दे रहे हैं, अगर आप लोग भिन में बात करो, तो 8 by 3 हुआ, तो ऐसे ही कर दो, कि डेसिमन से लगाने से अच्छा है, 2 0 कैंसल कर दो, अब 8 में 3 से divide, तो क पॉइंट के बाद अगर तीसरा प्लेस 5 है उससे more than होता, तो second में आप लोग क्या करते हैं, 1 add कर देते हो, तो इसका मतलब यह हुआ कि decimal में इसे पॉइंट के 2 प्लेस तक नीरस तक यही लिखते हो 2.66, अब यह वैलू अगर हम exact calculation में यूज करेंगे, तो यह exact नहीं आता ह है, तो इसके जगहां पर हम क्या यूज करेंगे, वह अभी हम लोग discuss करेंगे, अभी आप लोग को साथ confirm हो गया होगा, कि अगर कोई भी percentage value आप लोग लेते हो, simple percentage को अगर आप लोग को भिंद में बदलना है, या percentage value को decimal में बदलना है, तो यह clear है, किसे को doubt इसमें, तो इस सारे parts, जैसे पहले conversion हम लोग सीखेंगे, उसके बाद comparison percentage, increase decrease percentage, value को कैसे बढ़ाते हैं, या election वाले questions, marks वाले questions, या well diagram वाले questions, question के बहुत सारे varieties हैं, तो पहले हम लोग four to five terms देखेंगे, कि जो percentage को connecting form में होते हैं, तो पहला connecting form में हो क्या है, conversion, यानि conversion आप लोग को percentage को fraction में, यह सब बहुत exactly clear होना चाहिए, तभी आप लोग और सारे topics में इसकी help ले सकते हो, okay, चले next देखोगे, I hope आप लोट कर चुके होंगे, next, same, second देखोगे, convert in percentage, देखें, अभी हम क्या कर रहे थे, सबसे पहले था कि percentage का मतलब होता, one by hundred, second था कि percentage अगर value किसी numerical value के साथ है, तो उसे आप लोग भिन में कैसे बदल रहे हो, और कैसे decimal में बदल रहे हो, अब next क्या है देखोगे, convert in percentage, यानि percentage में प्रतिसप में कैसे बदलोगे, देखें, अभी तक hundred का कितना अप था, यानि percent का मतलब one by hundred, आप क्या करना, one by hundred को percentage के form में लिखना है, तो जैसे, suppose कोई value n है या इस form में हो, यानि a upon b के form में हो, या decimal के form में हो, point p हो, इन सब को आप लोग convert किसमे करना है, प्रतिसप में बदलना, प्रतिसप का मतलब 100 का भाग, यानि जैसे percentage की value one by hundred होगा, इसी का just उल्टा, यानि hundred का कितना part होगा, तो किसी value को अगर आप लोग convert करते हो percentage में, सिर् ना, multiply कर दो, percent लगा दो, a upon b कोई value variable था या value था, उसे आप लोग को प्रतिसप में बदलना है, तो सिर्फ hundred से multiply कर दो, percentage लगा दो, यहाँ point p है, तो इसे आप लोग क्या करो, multiplied by hundred और decimal लगा दो, तो कहने का मतलब percentage में, convert percentage में बदलने का मतलब 100 से multiply करना होता, तो आप लोग पहले देखेंगे, कि basic formula आप लोग पता होगा, profit percent होगा, loss percent होगा, discount percent होगा, increase percentage, decrease percentage, उन सम्में जो formula होता, last में 100 से multiply होता, अचा multiply क्यों होता है, multiply इसलिए होता है, कि 100 का multiple कितना भाग है, तो इसलिए सम्में होगा, उसी को percentage में convert करना बोलते हैं, तो next देखो कि, अब हम लो percentage को fraction में, या fraction को percentage में, value help लेते हैं, या profit loss होगा, simple interest, compound interest होगा, उन सब में कैसे, इसका use करेंगे, वो देख रहे हैं, अचा पहले आप लोग बताओ, 5 को अगर convert करना हो percentage में, तो क्या करोगे, simple जैसे लिख रहे हो, या 100 से multiply कर दो, या 5 पार्ट में है, और ये percentage में कितना, 500 percentage है, अचा, next अगर आप लोगों बोल दिया जा, 3 by 5 है, इसको आप लोगों को प्रतिशत में बदलना है, तो simple क्या करोगे, या 3 by 5 में, 100 से multiply कर दो, और percentage लगा दो, यानि 100 से multiply करोगे, 5 2 जा, 0 यानि 60 percentage हो जाएगा, 60 percent इसकी value हुआ, आचा, कोई value यहाँ decimal में, मालों ऐसे बोल दें, 0.35 है, 0.35 को आप लोगों को बदलना किस में, बदलना आप लोगो percentage में, तो simple आप लोग यह लिखो, कि 0.35 और इसको 100 से multiply कर दो, तो क्या जाएगा, 35 percent, यह हो गया, तो एक तो clear वा कि प्रतिशत में अगर बदलना है, तो 100 से सिर्फ multiply करना होगा, देखो बिल्क अब हम लोग कुछ values हैं, जिनका use हम लोग question solve करेंगे, उन में करेंगे, जो हमें याद होने चाहिए, जैसे आप लोगो, देखो, part में यहां दिखाई दे रहा होगा, 1 है, यानि 1 को अगर आप लोग प्रतिशत में बदलो, तो क्या लिखोगे, 1 में 100 से multiply करो, 100 percent हुआ, 1 by 2 1 by 2 को हम लोग general form में क्या बोलते हैं, 1 by 2 का मतला half यानि 50 percent बोलते हैं, देखो, 1 by 2 में 100 से करेंगे, क्या जाएगा, 50 percent, अच्छा, 1 by 3 में, एक सी ध्यान देना, 1 by 3 के अगर बात करो, जैसे 100 से multiply करोगे, जब 100 में 3 से multiply करोगे, तो एक तो अगर आप लोग इसे mixed fraction के form में ल लिखी होती है, अगर हम यह चाहें कि उन्हें दुबारा हम fraction में convert कर लें, तो वहां से नहीं आएगा, और क्यों नहीं आएगा, क्योंकि value उसकी खुदी nearest form में लिखी गई होगी, जैसे हम यह कहें कि 33 से 1 by 3 की value, 1 by 3 होती है, अगर आप लोग करना होगा, तो आसानी से convert भी कर सकते हैं, बेसिक तरीके की बात भी करें, यहां 99 plus 100 by 3, percentage हटाओगे 2 0, यानि cut कर दोगे, इसकी value 1 by 3 हो जाएगा, लेकिन अभी आपनों बोल दिया जाए, बताइए 33.33 percent है, इनको convert करो, तो आप लोग तो ऐसे लिखो कि पहले basic confirm होगा, कि 33.33 percentage हटाओगे, 1 by 100 किया, लेक क्यों नहीं cancel होगा, क्योंकि यह already point के 2 place तक लिखा गया था, तो यह ध्यान दिजेगा, fraction में जो 1 by 3 होगी, तो जिनसे divide कर रहे हो, decimal में इसका formation 33.33 होगा, यानि 1 by 3 को आप लोग, 0.33 के form में decimal के 2 place तक लिख सकते हो, तो यह भी value हमें पता होना चाहिए, क्योंकि अगर जहा एंसर नहीं आएगा, तो यह भी आद होना चाहिए, वैसे 1 by 4 देखो, 25 confirm है, 1 by 5, 5 से 100 में divide करोगे 20%, अचा 1 by 6 की अगर बात करो, देखो 1 by 6 में, यहां 2 से cancel करोगे, कितना 50, 50 by 3 हो गया, अब 3 से करोगे 3 बन जा, 3 6 है, 2 by 3, यह तो mix fraction में हुआ, अब अगर 50 में 3 से divide करोग देखो, point के 2 place तक यह value बन जाएगा, अब यहां 16.666, उसके बाद यह हमने क्या लिखा, कि point के बाद 16.6666 ऐसे होगा, यानि तीसरा place 5 या उससे more than होता, second में 1 आइड कर देते हो, तो कभी-कभी इसकी value ऐसे आजाएगा, 16.66 आजाएगा, या 16.67, तो हमें समझना होगा, कि जहां पर 2 by 3 लिखा होगा, उसको हमने इस format में convert किया, यानि 1 by 6 की value, अगर percentage की बात करो, 16 whole 2 by 3 जनल हुआ, लेकिन उनहीं का जो approximate decimal में आएगा, कि तना आएगा, 16.66 आएगा, या 16.67, तीसरा place, 0.5 more than होने के वजासे, वन आइड करके लिखा, यह दोनों value हमें exactly confirm होना चाह और अगर आप लोगो नहीं confirm है, उसका exact value 1 by 6 होगा, तो जब आप लोग answer उसका find करोगे, तो नेरस आएगा, exact नहीं आएगा, तो इसलिए हमें इसकी value confirm होनाते ही है, अच्छा, अगें 100 में 7 से divide करोगे, fraction में करोगे 7 अंजा 7, यहां से 3 बचेगा 7, 4 जा 28, 2 by 7, यह होगा, और point के 2 प्लेस तक द्यान तो यह जो भी value है, जैसे 3 से divide करोगे, जितने भी आप लोग 3, 7 इन सब से divide कर रहे हो, उस 100 में, जो exactly divisible नहीं होगा, उसे हम लोग point के 2 प्लेस तक लिख दे रहे हैं, यह approximately लिखेंगे, और लेकिन इसकी value अगर हमें use करना है, तो हम exact form में use ठीक है, 1 by 8 की value, देखो, यह exactly आजाएगा, 1 by 8 का मतलब 12 whole 1 by 2 या 12.5, 1 by 9, 1 by 9 की value 100 में 9 से divide करोगे, 11 whole 1 by 9 और point के 2 प्लेस तक ही आएगा, तो ध्यान रखेगा, यहाँ पे जो भी nearest लिखा गया, वो भी यहाँ value हमने decimal में लिख दिया है, तो यह आप लोग को याद होना च करोगे, तो कहीं ने कहीं थोड़ा सा question solve करने में tough feel करोगे, यानि time taken अलग questions बनेगा, okay, तो 1 by 10 तक हो गया, next देखोगे, minimum आप लोगो 1 से लेके 20 तक, यानि 1 से 20 तक आप लोगों को value exactly confirm होना चाहिए, 1 से 20 तक value अगर आप लोगों confirm कर लोगे, तो उसके help से बहुत सारी value easy way में find कर सकते हो, तो चलिए देखेगा, 1 by 11 हुआ, again वही same process, 11 में 100 के divide करोगे, 11 9 जा 99, 1 by 11 या point के 2 प्लेस ध्यान देना, 9.09 और ये बार-बार discuss कर रहे हैं, कि जो 9.09 है, अगर उससे आपनों को fraction निकालना हो, तो convert नहीं कर पाऊगे, क्योंकि ये nearest लिखा गया, 9.09% की value, अगर आपनों को fraction में पूछी जाए, जिनको याद नहीं होगा, 9.09% की value, 1 by 11 होगी, तो फिलाल वह ऐसे करेंगे, 9.09 percentage हटा होगे, 2 0, अब ये solve करोगे, exactly divide होगा ही नहीं, और जब exactly divide नहीं होगा, तो आप लोग question जो solve करोगे, वो near rest आएगा, तो जैसे question आप लोग देख होगा, और आप लोग उसे जो है, अगर इस वाले form से use करोगे, तो exact answer नहीं आएगा, इसलिए हमें ये भी confirm आते हैं, कि जो nearest value है, उनकी fraction में मान क्या होगा, वैसे 1 by 12, लेको 8.33, nearest और ये value, 1 by 13, सब में divide करना 100 में, this हुआ, point के 2 प्लेस तक ये होगा, 1 by 14 की बात करो, ये, this हुआ, 1 by 15 की बात करो, this ये हुआ, 1 by 16, ये आप लोगो confirm है, convert कर लेगा, 1 by 17, 17, 5, 2, 85, इस form में होगा, point के 2 प्लेस तक आइसे लिखोगे, okay, next 1 by 18 की अगर बात करो, इस format में होगा, और 1 by 19, लेको 95 to 95, 5 by 19, और point के 2 प्लेस तक आइसे लिखोगे, 1 by 20 की value ये हुआ, लेकि सबसे पहले, आप लोग fast calculation करने के लिए, 1 से लेके 20 तक value याद होना ही चाहिए, 1 से लेके 20 तक value याद होना चाहिए, और दूसरा, उनसे value कितनी generate हो सकती है, वो भी आप लोग practice से सीखोगे, तो चलिए, सब कुछ आप लोगों को 1 से लेके 20 तक value आप लोगों ने याद कर अब जो है 1 से लेके 20 में भी कुछ ऐसी values हैं, जो आपस में एक दूसरे के help से निकाली जाएंगी, और कुछ ऐसी values हैं, जो 1 by 20 के multiple के form में निकाली जाएंगी, जैसे, देखोगे, अब आप लोगों को 1 से लेके 20 तक value confirm हो गई, जैसे मान लोगों आप लोगों बोल दिया र 20% की value fraction में अभी लिखे थे, 20 by 100 यानि 1 by 5 ये fraction में हुआ, आचा, नेक्स आप लोग बोल दिया रहा है, 9.09%, 9.09% है इसकी value क्या लिखे थे, आप लोग देखोगे, अभी लिखे थे, 1 by 11 लिखे थे, यहां 1 by 11 लिखो, और भी कोई value आप लिखते हो, जैसे सपोज हम ऐसे ल percentage, इसकी value आप लोग क्या लिखे थे, 1 by 7, लेकि आप लोग अभी जो value लिख रहे हो, वो 1 से लेके 20 वाले लिख रहे हो, जैसे यहां 100% की value 1 हुआ, अब हम ये कह रहे हैं कि आप लोग clear है, अगर equal कि पहले कोई number या बाद में कोई number है, same number से इसमें multiply करो, और उसी से यहां क कर दो, क्या कोई फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जिससे यहां divide करो, उससे यहां divide कर दो, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो हम क्या कर रहे है, कुछ multiply या divide करके, और value कैसे find करते हैं, वो समते हैं, तो सबसे पहले, अगर मानलों 2 से divide करें, तो 100 में 2 से डिवाइड करो, आप लोग क्या आजाएगा? 50% आजाएगा, और यहां भी करोगे 1 by 2, यानि अगर आप लोगो 100 की value confirm है, इसका मतलब उसका half 50 होगा, तो 50 की value confirm है, अच्छा, अगर 50 की value confirm है, अगेन 2 से डिवाइड कर दो, तो 50 का half कितना होगा? 25%, 25% होगा, और 1 by 2 का half, यानि 1 by 4 हो जाएगा, यानि अगर 50 की value confirm है, तो 25 का भी value confirm है, अच्छा, 25 की confirm है, तो फिर अगेन 2 हम half कर रहे है, 25 की value confirm है, इसका half कितना होगा? साड़े 12% होगा, साड़े 12% की value, 1 by 4 का आधा कितना? 1 by 8, यानि इसकी value 1 by 8, तो अगर आपनों को 25% की value confirm 1 by 4, तो जरूरी नहीं कि सारी value रटो, ऐसे भी कर सकते हो कि, अच्छा, 25 confirm है, इसका आधा कितना होता है, यानि साड़े 12% की value कितना? 1 by 4 का आधा, 1 by 8 होता है, अच् next 1 by 8 की value confirm, अगेन इसका half करते हैं, 1 by 8 का half कितना? 1 by 16, और आप लोग इसका half करोगी क्या हो जाएगा? 6.25, तो कहने का मतलब यह हुआ, कि अगर 25 की value confirm, इसका आधा 12.5% अगर 12.5% अगर confirm है, तो इसका half कितना? 6.25, वो भी confirm है, और 6.25% की value 1 by 16 है, तो अब अगर आप 15 का अगर आप लोग हाफ करोगे, तो कितना आजाएगा? एक बटा 32 आजाएगा, ठीक है? तो इसका half करोगी, यानि यहाँ 2 से डिवाइड करो, तो 6 वा, 2 वन जा, और 22 जा 25, यानि 3.125, जब 1 by 16 की value 6.25 वा, so 1 by 32 की value 3.125, तो आप लोग बना सकते हो, अभी हमने क्या किया? सभी में 2,2 से डिवाइड किया, सेम ऐसे आप लोग क्या करो, सब में 3,3 से डिवाइड कर सकते हो, सब में 4 से डिवाइड कर सकते हो, सब में 5 से डिवाइड कर सकते हो, कहने का मतलब वा, कि अगर आप लोग गलती से ऐसे निकालना है, कि फिलाल 5% की value find करना, मालो 20% की value परसंट और एक बटा पांच को चार से भाग करोगे एक बटा वीस लेकिन इतनी आसान वैलू तो आप लोग और ली बता सकते हो जो वैलू आपस में कनेक्टिंग में होंगे जो टफ होंगे उसी को इससे रिलेट करिएगा अधरवाइज एक से लेके वीस तक वैलू हम सजेस करके देखोगे जैसे माल लो हमें ये कन्फरम है कि 25 या जो है बोल दें 20 परसंट का मतलब एक बटा पांच होता है 20 परसंट की वैलू एक बटा पांच होती है तो हमें क्या करना है उसमें किसी नंबर 4 से दिवाइड करना है तो दिवाइड करना है तो दिवाइड करके चे multiply की बात करें, अब सब multiply कर दे रहें, मालनों इसमें 2 से multiply कर दे रहें, ये कितना हो जाएगा 40%, बोज साइड करेंगे, ये कितना 2 by 5, अगेन आप लोग यहां 3 से multiply कर दो, या अगेन सम्में, बोज साइड 2 से multiply कर दो, 2 से करोगे, यानि 40% का 2 गुना कितना 80% हुआ, तो 80% की value कितना हुआ, यहां से 4 by 5, अच्छा, यहां अगर 40% का 3 times कर दो, तो 120 आ जाएगा, अच्छा, 20% का 4 times कर दो, यानि 20% को 4 से multiply कर दो, तो भी देखो, वही फ़र्म हुआ 80%, और फिर से 1 by 5 का 4 times 4 by 5, तो चाहे आप लोग ऐसे करो, 40% की value, यानि 20 की value confirm है, तो 40 की value confirm है, और 40% की value confirm, उसका 80% की value confirm है, तो आप लोग क्या करना, जो value जो से ग्रुप में तोल कर याद करना है, कि यह ध्यान देना है, अगर मान लोग गलती से यहता है, हमें 60% की value find करना है, अगर दिमाग में आगे 60%, 20% का 3 गुना है, तब तो बहुत आसान है, मान में calculate कर लोगे, 60% का मतलब 20% का 3 गुना, 20 की value एक बटा, 5 वा उसका 3 गुना, 3 बटा 5, तो यह आप लोग खुद से सीखना है, यानि, once लेके 20 तक value याद करना है, कि जैसे एक बटा 5 की value पता है, तो दो बटा 5, तीन बटा 5 ऐसे बता सकते हो, जिन से मान में लाइकर करके, बोथ साइड क्या क्या value बन सकती हैं, वो confirm करिएगा, अच्छा, next जान दिकाव, सबसे थोड़ा सा tough होता, वैसे प्रीम अगर हम बात करें, प्रीम इतना tough नहीं आएगा, आसान आएगा, तो जो point के 2 place तक हम लोग लिख रहे हैं, point के 2 place तक direct value 1 by 11 तो बनेगा नहीं, जैसे 9.09 की value हम fraction में 1 by 11 समझते हों, calculation में इसका use भी करते हैं, लेकिन directly अगर हमें convert करना, बदलना होती है यह नहीं आएगा, अब क्यों नहीं आएगा, आप लोगो discuss कर चुके हैं, कि वो least form लिखा ही गया था point के 2 place तक, इसलिए नहीं आएगा, ठीक है, तो finally, इसका भी हमें multiple ध्यान रखना होता, जैसे 2 से multiply करोगे, तो कितना हो जाएगा 18.18, 18.18 यहां 2 से करोगे 2 by 11, कहने का मतलब, जब आप लोग 9.09% को exact नहीं convert कर सकते हो, तो 18.18% को भी exactly convert नहीं कर सकते हो, यानि इसकी वैलो 2 by 11 ऐसे हो जाएगा, तो ध्यान देना कि जो point के 2 place तक हैं, उनके multiple के form में भी value यूज होती है, हाँ यह है कि pre में बहुत कम आते हैं, प्री में जो है direct वाले आएंगे, जैसे यह लिखा है, इसकी value क्या होगी, या जो है जो easy way में, आप लोग basic से नहीं पता है, normal ऐसे formula से नहीं पता है, basis से convert कर सकते हो, वह वाली value आएंगी, ओके, next देखोगे, 3 से multiply कर सकते हो, 4 से जिससे भी आप लोग करना चाहों कर सकते हो, मालो 3 से multiply कर दें, क्या हो जाएगा, 27.27% इनकी value कहीं यूज करना है, तो क्या करोगे, 3 by 11, ऐसे सारे value का आप लोग मल्टिप्लाई करके, चेक करिएगा, एक और example देखो, 14 whole 2 by 7% की value 1 by 7, अब जैसे एक बटा साथ की value confirm है, हमें कहीं लिखा 2 by 7, तो माइन में आएगा अच्छा, 1 by 7, 2 by 7 कैसे हुआ, दिनॉम्टल में 7 है, यहाँ 2 है, यानि 1 में 2 से multiply किया होगा, 1 by 7 में 2 से multiply किया गया होगा, यानि 1 by 7 की value कितना, 14 whole 2 by 7, यहाँ 2 से multiply कर दो कितना, 28 whole 4 by 7, यानि इसकी value 28 से 4 बटा साथ, यह हो जाएगी, तो clear है, तो यह समझना है आप लोग को, जितनी value 1 से लेके 20 तक हैं, उन में fraction की अगर value confirm है, उसके multiple के form में क्या value होगी, यह आप लोग practice से बना सकते हो, यह अभी थोड़ा सा suffix वाले नहीं डिसकस कर रहे हैं, क्योंकि suffix वाले questions देखो कि main सुगरा में आएंगे, अभी direct वाले values आप लोग याद करो, तो I hope यहाँ तक आप लोग confirm हो गया, अच्छा यहाँ तक confirm हो गया, तो next देखोगे, अब हम लोग इनका use कैसे करेंगे, अभी use देखोगे, एक question कभी-कभी यहाँ किसी value का percentage निकालना आता है, तो कुछ questions हम लोग, पहले simplification वाले part वाले को देखेंगे, कि इनका use कैसे करेंगे, अभी आप लोग basic से ही solve गरो, देखे, फर्स question जैसे ही लिखा गया है, 60% of 8,225 plus 125% 8,472, देखो, ऐसे question यहाँ बनते हैं, जैसे हम ने यहाँ पे इनका percentage निकालकर plus किया, तो कभी-कभी क्या होगा, कि ऐसे दिया जाएगा, अभी लिखा है question, 60% of 8,225 of something, of something, यानि percentage को ही बार-बार percentage को ही convert करके solve करना होगा, और इभी यहाँ addition को भी add कर रहे हैं, तो इसको solve करेए, कैसे आप लोग करोगे, 60% की value basic से करोगे, तो क्या करोगे, 60% का मतलब 1 by 100, तो यहाँ 60% को ऐसे ले सकते हो, और जिनको confirm होगा, 60% की value 3,5 होती है, 20,60 हुआ, और 20, यहाँ से 500 हुआ, तो आप लोग क्या करना है, यहाँ 60% 8,225 का 60% करना है, तो आप लोग क्या करें, कि इसे 60% कर लें, अच्छा यह सी धामनी दिखा, कि हमने क्या किया, अगर आप लोग यहाँ 60% लिखे, फिर यह लिखोगे, यह तो परसंटेज को हटाया वैसे लिख दिया, और यह क्या तरीका है यह हमने फ्रैक्शन में लिखा, इनकी वैलू, अब इसको सॉल्व कर रहे हैं, एक और तरीका हो सकता था, कि जैसे आप लोग क्या करो, 60% को डेसिमल में कर दो, 60% की डेसिमल में कितना 0.6 हुआ, यानि नंबर को 6 से मल्टिप्लाई करके, आप लोग एक डेसिमल लगा दो, तो यह भी कर सकते हो, कि नंबर को 6 से मल्टिप्लाई करके, एक डेसिमल लगा दो, लेकिन अभी हम कोज़ कर रहें, फ्रेक्शन में ही स्वाल गरें, देखो, यहां 5 से 5 बंजा 5, यहां 3, 5, 5, 6 जा, यहां से 5 बंजा 5, 3 वा, 5, 6 जा हुआ, 32, 5, 4 जा, और यहां 5, 5 जा हुआ, यहां से कितना हुआ, 1645 को 3 से मल्टिप्लाई कर दो, तो 1648 को 3 से करो, ऐसे भी कर सकते हो, 1645 का मतलब 1630 का 3 गुना, और 1645 का 3 गुना 135 यहां, यहां 435, 4935, यहां ऐसे भी करो, आप लोग 3 से मल्टिप्लाई कर दो, 125 परसें का मतलब आप लोग क्या करोगे, 125 बाइस सो, और आफ का मतलब क्या होता, इंटू, तो क्लियर ही है आप लोग को, आप का मतलब इंटू, तो अब देखो, अगर इसमें कनेट करोगे, यानि 125 से मल्टिप्लाई करके, 2 decimal करोगे, थोड़ा कॉम्प्लिकेटिड हो जाएगा, यहां आप लोग इसे decimal में भी कनवर्ट करते हूं, 1.25 तो भी यहां कॉम्प्लिकेटिड हो जाएगा, तो कहने का मतलब इसका सबसे इजी तरीका होगा, कि इसे हम फ्रेक्शन में भीन में बदले ही वैलू तो आसान होगा, अब 125 परसंट है, तो कुछ लोग इसको ऐसे करेंगे, कि 25 125 हुआ, 125 परसंट का सो, और इन्टू 8472, कुछ लोग क्या करेंगे, 125 परसंट को ऐसे समझेंगे, 125 परसंट क्या हम जो वन्स लेके 20 तक लिख रहे हैं वैलू, उन में किसी का मल्टिपल है, 125 परसंट किसका है, 25 परसंट का पांच गुना है, यानि 25 परसंट की वैलू, एक बड़ा चार हुआ, इसका पांच गुना कितना हुआ, यानि एक बड़ा चार का, 5 गुना 5 बड़ा चार, यहां 5 बड़ा चार ऐसे कर सकते हो, 4 तू जा 8, 4 बजा 4 बजा 4 बजा 4 बजा 4 एट जा 32, यहां से स्वाल कर दोगे, 5 से मल्डिप्लाई कर दो, 5 एट जा, 5 बजा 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 10 हुआ, अब इसको एड कर दो, जैसे एड करते हैं, देखो, एड करने का मतलब हुआ, कि चाहिए आप लोग क्या करो, प्लेस वैलू को, जैसे हम लोग बढ़ते हैं, प्लेस वैलू और फेस वैलू, तो फेस वैलू का मतलब अंकी एमान, कोई नंबर लिखा गया है, 3, 4, 5, 7 है, अगर हमें बोल दिया जाया कि, चार का हमें बताओ प्लेस वैलू क्या है, तो फेस वैलू का मतलब अंकी एमान, सुर्ण स्थानी एमान बोलते हैं, प्लेस वैलू का किस अस्थान पर है, किस अस्थान का मतलब हम लोग बच्चों ने परते थे, यहां पर 1, 12, सैकडा कुछ लोग ऐसे परते थे, कुछ लोग unit digit 10th प्लेस, 100 place ऐसे परते थे, तो यह कहने का मतलब किस place पर है, यानि 4 किस पर है, 1000 वाले place पर है, तो 1000 वाले place पर है, तो इसका मतलब 4 में 1000 से multiply कर दो, इसकी place value कितनी होंगी 4000 हुआ, तो वैसे हम यहां भी क्या कर रहे हैं, जैसे 1000 के farm में, हम place value को अलग कर लें, यानि पहले 1000 वाले place value को add क कर लें, और इस वाले form में add कर लें, यहां तो direct ऐसे basics करते हैं, पहले आप लोग करते थे, unit digit को unit digit, यानि last वाले number को, last वाले number से add करोगे, 5 plus 0, यहां 5 वहा, यहां 3, 9 कितना, 12, यहां 2, carry 1, यहां 9, 10, 10 of 5 कितना, 15, carry 1, 415, यहां 0, यहां 5, यहां 1, यहां 1, 5525 इसका correct answer, यह पहला option सही है, तो अभी आप लोग simple question solve करने का मतलब है, कि 60% की value किसी number के साथ attach होगा, तो हम 60% को fraction में convert करें, या decimal में convert करें, question को देखके आप लोगो समझना होगा, क्या आसान हो सकता है, तो फिलाल ऐसे convert कर सकते हूँ, अभी बिल्कुल basic question है, कोई trick follow नहीं कर रहे हैं, simply आप लोग जैसे calculation करते हूँ, ऐसे लिखोगे, ओके, चले, try to solve next question, देखे, second question भी same ऐसे, अभी आप लोग सिर्फ percentage की value fraction में value से connect कर रहे हो, जैसे 133.33% of 69830 plus 37.5% of 6472, ऐसे लिखा गया, अब आप लोग बताओ, देखो, 133.33%, देखे, अभी तक हमने जितना भी discuss किया था, कहीं ने कहीं बिलकुल basic discuss किया था, यानि आप लोग कोई दिमाग नहीं लगा ना, simple percentage लगा, उसे fraction में convert करो, या जो है fraction है, उसे percentage में convert करो, हमने ना तो break करना बताया था, हाँ, last में बताया था कि कोई value से multiply कर दो, तो उसके multiple के form में, या divide करो, divide के form में, अब तीसा देखो, इसी के form में discuss करते हैं, जब भी कोई value, ध्यान रखेगा, जब भी कोई value 100, 200 something हो, जैसे मानलो, हम बोलने है 125% है, तो जब भी 100 से जादा है, तो हम क्या करें, 100 और उस value में break कर दिया करें, और value को दो पार्ट में break करें कि रहा sufficient है, क्योंकि 3 पार्ट में break करेंगे, थ्रोगा complicated हो जाएगा, तो में ही break करेंगे, तो इजी क्या होगा, इसे हम 100% और plus 25, यानि 100 के बार जो भी value होगा, उसको ऐसे break कर दो, मानलो, सपोज ऐसे लिखा, 133.33% है, तो इसको क्या करोगे, 100% और plus कितना, 133.33 में break, इसे 133.33 में break करोगे, यानि 100 plus 133.33, 133 होगा, अच्छा, अगेन 206.25%, ऐसे लिखा है, हम इनको कैसे break करेंगे, 100 का multiple plus वो value, तो यहाँ 200% यह है, और plus यहाँ से 6.25% ऐसे लिखोगे, तो कहने का मतलब, जब भी यहाँ पे 100 और उसके multiple plus कोई value होगा, तो उसके 100 या 200, 300 और plus वो multiple value भगल लिख दोगे, तो यहाँ देखोगे, अब क्य लिख रहे हैं यहाँ पे, इसको break करने का मतलब होगा, तो एक तरीका तो आप लोग बेसिक है, 133, 33% को क्या करोगे, देखो यहाँ 0.33 है, तो हमने यह बताया था, 0.33 जहाँ भी होगा, इसका मतलब वो 1 by 3 के प्लेस पे आता है, यहाँ तो इससे 133 सही एक बड़ा 3 करो, और उसके बाद बेसिक से convert करो, और दूसर तरीका यह है, कि हम क्या कर रहे हैं, इससे हम break कर रहे हैं, देखो, 133 को 100 प्लस 233, 33, तो यहां से देखो कैसे इसकी वैलू fraction में convert करते हो, कि जब break करोगे 100% की वैलू 1 हुआ और 33 से एक बढ़ा 3 की वैलू 1 बढ़ा 3 तो कहने का मतलब और माइन में break कर सकते हैं कि 100% और प्लस कितना 33.33% तो यह तभी break करिएगा जब जो वैलू यहां 100 के बाद लिखी है उसकी वैलू हमें oral confirm है, जैसे यहां 100 की वैलू oral आप लोग confirm है, 1 हुआ और 33 से दस्मनों 33 की वैलू आप लिखी चुके हैं, 1 by 3, तो क्या लिख सकते हो, इसकी वैलू आप लोग fraction में 4 by 3 लिख सकते हैं, of means into 6930 यह लिखोगे, तो पहले find करो, 32 जा हुआ, 33 जा हुआ, 3 बन जा 0, multiply कर दो, 0, 4 बन जा, 4 ती जा 12, 4 तो 8 प्लस 1, 9, यह वैलू आ गया, main conversion की बात करें, अब देखो next 37.5%, तो एक तरीका हुआ 37.5 क्या 1 से लेके 20 तक किसी fraction के मान में 37.5 आया, तो देखोगे, तो यह तो exact वाली वैलू है, 0.5 है, यह डेसिमल में अगर 3 पॉइंट लिखा तो यह प्रॉक्स वाला होगा, यह 0.5 है, 0.25 है तो exact वाली वैलू बन जाएगा, बेसिक से आप लोग करोगे, तो अभी लिख वाली भी 25 फोजा 5 से, यानि इनको आप लोग 3 by 8 लिख सकते हो, 3 by 8 इनको लिख सकते हो, यह हमने कैसे लिखा, बेसिक से, अब आप लोग ध्यान दो कि अगर थोड़ा सा भी ध्यान होता, कि देखि रही थी भाई एट है, इसका मतलब भाई की 1 by 8 का 3 गुना है, 1 by 8 का 3 गुना है, फ लास में जिनके एक सिले के 20 तक वैलू जिनके लास में डेसिमल में 0.5 होगा उन ही का मल्टिपल यह होगा तो इसका मतलब वा कि सिर्फ आप लोग देखोगे 1 सिले के 20 तक एक आप लोग 12.5% की वैलू कितना 12.5% की वैलू 1 by 8 और लास 1 by 16 में 6.25 तो 12.25 का देखो कुछ आप नहीं करना पड़ेगा माइन में ही कलिपुलेट कर सकते हो कि 35% का मतलब साड़े 12% का 3 गुना हुआ साड़े 12% की वैलू कितना हुआ 1 by 8 हुआ उनका 3 गुना कितना हुआ 3 by 8 तो यह directly 3 by 8 आप लोग लिख सकते हो आपका मतलब इंटू 6472 यह लिखोगे आप स्वाल कर कर दो को 8 8 जा 64 हुआ 8 9 जा 72 multiply कर दो यह प्लस 3 9 जा 27 3 8 जा 24 यह add कर दो तो add कर दो कि 0 यह 7 यह लिखोगे यह 4 2 कितना 6 हुआ यह 4 2 6 हुआ और 9 2 11 यह उप्शन के आज है 21667 21667 यह उप्शन नमबर 2 इसका क्या कर रहे हैं हम लोग सिंपल अभी परसंटेज को और वैलू से कैसे connect करके उसे add कर रहे हैं यह जैसे कोई वैलो दिया उसका इतना परसंटेज यह क्वेस्टन के फॉर्म में भी यह आप ल ठीक है ओके चलो एक और क्वेस्टन सेम देखते हैं यह सारी वैलू जो भी हम लोग लिख रहे हैं यह परसंटेज की वैलू फ्रेक्शन में convert कैसे करोगे और अगर वो किसी नुमेरिक वैलू के साथ अटेच होगा तो कैसे आप लोग स्वाल करोगे यह हम लोग डिसकस कर हैं ठीक है ट्राइग है ट्राइटो सॉल्विट वेलूट फॉर्च परसंट ऑफ 3248 प्लस 16.67 परसंट ऑफ 6498 सेम बार बार वही क्वेस्टन से देखो 112.5 अभी आप लोग डिसकस किय थे जब भी वैलू 100 यह उससे मोर्धैन हो 100 यह उससे मोर्धैन का मतलब 200 शंधिंग ह 100 के multiple वाला या 300 something हो तो उसे ब्रेक करते हैं ब्रेक करेंगे 100 प्लस उसके form में जैसे 112.5% लिखा है तो इसको आप लोग ब्रेक कैसे करोगे 100% और प्लस कितना 12.5% ठीक है 100% की value 1 हुआ 12.5 की value 1 by 8 हुआ add कर दोगे 1 में 1 by 8 add करोगे 9 by 8 तो ये इतना लिखना नहीं है अगर इतना लिखना पड़ गया तो इसका मतलब हम basic से convert करके बता देंगे तो ये mind में calculation करनी है कि 112.5 है तो 112.5 का मतलब 100% यानि 100% और प्लस 12.5% 100 की value कितना हुआ 1 हुआ 12.5 की value 1 by 8 यानि 9 by 8 ये directly हमें convert करके 32.5 का 9 by 8 निकालना 8 से divide करो 8 4 जा 32 4 मिन जाएगा 0 8 6 जा 48 और 9 से multiply करो 9 6 जा 54 9 4 जा 36 3 6 5 4 प्लस 16.67 अब ये ध्यान देना अब 16.67 आ गया जिनको 16.67 की value 1 by 6 नहीं confirm है ये exactly आएगा है नहीं आप लोग क्या लिखोगे 16.67 by 100 लिखोगे अब 200 लिखोगे तो ये convert ही नहीं होगा 1 by 6 यानि जो इसका ये number होगा वो nearest आएगा मतलब जैसे जो exact answer आना चाहिए हमने exact वाला भी दिया है दो टाइप के बनते एक approximation वाले questions में भी फिलाल SSC में नहीं आते हैं लेकिन questions आ सकते हैं कि कहीं भी आप लोग देखोगे simplification का ये लिखा गया होगा तब तक answer नहीं आएगा 1 by 6 6 4 9 8 यहां solve करोगे देखे यहां से 6 बंजा 6 हुआ and 0 6 8 जा 48 6 3 जा 18 यानि 1 0 8 3 अब जैसे आप लोग add करते थे add means unit digit को unit digit से 7 4 3 कितना 7 यहां 5 8 कितना 8 13 यहां 3 हुआ 1 7 यहां 7 हुआ and 3 plus 1 कितना 4 4 7 3 7 जो भी आएगा answer 4 7 3 7 correct इतना तो आप लोग यह confirm हो गया होगा students कि कैसे हम लोग 112.5% को fraction में convert करेंगे और वही fraction अगर किसी value के साथ हो तो उनका मान कैसे निकालेंगे वैसे यहां पे भी और decimal के 2 place वाले प्री में जो value आएगे वो direct वाले आएगे जैसे 16.67 percentage आ गया यह आप लोग बोल दिए next question प्याते हैं हम लोग चले एक और देखोगे same equation है आप लोगो सब में value यूज करना है okay देखो अभी हम यहां कोश्च करेंगे multiple के form में भी यूज करेंगे और आप लोग basic से भी इसको solve कर सकते हो 66 whole 2 by 3 percent of 2427 22.22 percent of this यहां question mark देखो यहां question mark यह पूरा minus में terms है तो इसका मतलब जब भी यहां पे equal के पहले equal के बाद में कोई numbers दिये होंगे तो question mark यहां है इसकी value find करना है तो यह वाला terms क्या करोगे आप लोग पहले यहां पे left hand side लाओगे और आप लोग क्लियर है right hand side से left hand side ले जाओ या left से right ले जाओ तो इसका मतलब sign change होता है जैसे यहां plus or minus की बात करें यहां minus हो तो plus हो जाएगा यहां इधर आएगा यह add हो जाएगा तो चलिए फिलाल हम लोग क्लियर क्या करेंगे सबसे पहले percentage को fraction में अगर जिनको confirm है छाच्छट से ही दो बटा तीन है तो छाच्छट से ही दो बटा तीन किसके multiple में आता है 35 से बटा तीन का दो गुना होत एक बटा तीन का दो गुना दो बटा तीन होगा जिनको नहीं क्लियर है वो बेसिक से फिर ऐसे बारबर करेंगे 66 होल 2 by 3 और इसको multiply करोगे 198 प्लस तो कितना 200 और by 3 percentage हटाओगे 2 0 यानि convert जिनको करना होगा वो 2 by 3 ऐसे नहीं समझ मारा तो convert कर लो otherwise कोशिस करना है जितनी value य होती है अगर वह आप लोग रिलेट करके उसकी value समझ के तो बहुत आसान हो जाएगा देखते ही आप लोग percentage को fraction में convert कर लोगे finally इसकी value कितना 2 बटा 3 यानि 2 बटा 3 off का मतलब into 2427 ठीक है यहां से 3 8 जा 24 हुआ और 3 9 जा clear यहां multiply कर दो यहां 16 कितना हुआ 18 हुआ ठीक है next आप देखो यहां 22.22 percentage अब जिनको 22.22 percentage ऐसे लिखा होगा कि अच्छा normally हम 22.22 by 100 ऐसे करके solve करेंगे वो answer नहीं बता पाएंगे क्योंकि 22.22 क्या है कि जो approximate value है उसका multiple है यह समझे कि कैसे जब आप लोग 1 से लेके 20 तक value याद करोगे और उसके multiple को 1 से 2 से 3 times multiply करोगे तो mind में recall रहेगा जैसे हमें confirm है 11.11 percentage है इसकी value आप लोग confirm है 1 by 9 इसका double कर दो क्या मिलेगा 22.22 percentage मिलेगा यह value आप लोग कहां से मिली यह value था हमने table लिखा तो महां से मिली अब table लिखा था तो उसका multiple भी mind में रखना होगा अच्छा 44.44 किस में आएगा इस वाले में आएगा फिला हम suffix आप लोगो याद कराएंगे पहले एक से लेके 20 त और 98 जा 72 multiply कर दोगे कितना हुआ 408 का दोगी ना कितना हुआ 816 हो गया देखो पूरा terms हमने कहा था यह केस में आएगा इधर आएगा प्लस में हो जाएगा अच्छा 8.33% तो 8.33 तो क्या है direct value है आप लोग देखोगे chart में जो पहले note करा चुके है 8.33 की value क्या लिख रहे थ एक बटा 12 होती है 7284 ठीक है यह भी convert नहीं होगा exactly ऐसी values अभी है कि जो convert नहीं हो पाएंगी आप लोग उसे टेवल के तुरू याद ही करोगे यहां 12 यहां से 12 6 ए 72 और 12 7 बारस्ते 84 ऐसे होगा ना नेक्स यह आएगा प्लस में हो जाएगा ना 6 0 7 अब आड कर दो यहां question mark होगा एड करने का मतलब unit digit की बात करो 8-6 तू हुआ 2 प्लस 7 यहां 9 लास्त में 9 होगा सही होगा यहां 1-1 0 यहां 0 हो गया फिर यहां 6-8-2 प्लस 6 का मतलब 4 हो गया यहां 1 बचेगा सिर्फ 1 1 4 0 9 is correct answer 1 4 0 9 correct answer हो गया तो clear करने का मतलब अभी आप लोग जितने भी question से लिख रहे हैं वो सारा percentage को fraction में convert करके value के form को relate कर रहे हो एड और subtract कर रहे हो ना यहां भी percentage का conversion हो जाले चाहां एक और question देखते हैं same करने का मतलब यह पहले एक equation दिया यह इसके equal है और फिर एक और दिया P जो है X percent of Q के equal है तो हमें क्या बताना है हमें बताना X का मान बताना है आप देखो इसको बहुत सारे तरीके से लेट कर सकते हो जैसे कुछ लोग ऐसे करेंगे कि देखो 50% यह दोनों आपस में equal है अगर इन से solve करो तो 50% की value कितनी होगी 50 by 100 यहां आप का मतलब into यहां P कर दोगे 25% की value 25 by 100 यहीं 1 by 4 डिरेक्ट भी लिख सकते हो आप लोग आप लोग आप का मतलब into Q आप देखो यहां से P और Q आएगा अगर आप लोग कट भी करोगे लेकिन यहां दे दिया गया है अब P की जगहा पर X percent of Q लिखना है पी की जगहा पर क् यहां 50 by 100 यह 1 by 2 हुआ और P के प्लेस पर हम क्या लिख देंगे यहां से देखो X percent तो X percent यहां देखो X percent का मतलब हुआ हम directly X percent of का मतलब into X percent को by 100 कर दे ठीक है देखो X percent का मतलब percent अटा होगे by 100 तो X by 100 यहां लिख दे देखा इसकी value हम यहां percentage में break करके लिख रहे है आप का म देखो और equality अभी हमने कुछ किया नहीं जैसे लिखा वैसे यह इसकी value क्या होगा 1 by 4 यहां Q जैसे वैसे देखो simple क्या करना था 50 की value 1 by 2 लिखा हमने 50 की value 1 by 2 लिखा P के जगा पर क्या लिख दिया X percent of Q लिख दिया और X percent का मतलब by 100 Q और 25 percent की value आप लोग क्लियर है 1 by 4 Q अब से solve करो 2 to 4 हुआ और यह इधर आएगा numerator में चला जाएगा 1 by 2 था और 100 यह multiply करोगे तो क्या आजाएगा यहां 50 आजाएगा क्लियर 50 इसका answer हो जाएगा देखो थोड़ा से इतना complicated नहीं समझा है अगर आप लोग डिरेक्ट जो लोग समझते तो एक line में था यह 50 percent की value 1 by 2 of P 25 percent की value एक बड़ा 4 हुआ Q आप लोग P की value क्या रखोगे X percent of Q तो Q कैंसल आउट हुआ तो P का यहां P कमान Q में convert ही हो चुका तो X value directly आजाएगा अचा दूसरा कुछ लोग क्या करेंगे हम यह करेंगी पी की value जैसे यहां न जैसे लिखागे इसमें रख दें ठीक है न जैसे यहां पे आप लोग confirm है इसकी value पी की value directly connect कर दें यहीं से चले यह भी questions आचा ठीक है 5 questions ही है न याने question solve हो चुगा तो next sum में हम लोग यहां से अभी तक हम लोगों ने सिर्फ क्या समझा अभी हम लोगों ने समझा कि कैसे हम लोग percentage को fraction में convert करते हैं fraction को percentage में कैसे कर सकते हैं और जो है अगर किसी कोई value percentage के साथ value given है उसे हम लोग add or subtract कैसे करेंगे यह हम लोगों ने simple अभी सीखा next sum में हम लोग सीखेंगे कि comparison कैसे करेंगे increase decrease कैसे करेंगे और वहां से question कैसे connect करेंगे यह सीखेंगे द्यान दी जी का सबसे पहले conversion वाले questions हैं अगर आप लोगो यह exactly नहीं clear होगा तो कहीं नहीं कहीं जो है पूरा topic जो है आप लोग tough बना दोगे इसलिए हम लोग इससे पहले discuss करेंगे कि इसका use इसमें percentage में ही नहीं इसका use आप लोग सारे topic में यानि profit loss हुआ ratio हुआ सब में करोगे इसलिए यह याद करना must है और दूसरा देखेगा calculation fast करने के लिए अभी आप लोगो बहुत tricky approach discuss करेंगे कि कैसे orally आप लोग answer बता सकते हो multiply के addition के oral बता सकते हो C9 से लेकिन उसके पहले आप लोग कुछ जो solve करने होंगे तो उसके लिए basic जो confirm है वो होना चाहिए 1 से लेके 20 तक table यह must है आप लोग याद करो 1 से लेके 20 तक table यह आप लोग याद करोगे इसके बाद इनका use multiply में square निकालने में कैसे करेंगे वो आप लोग orally बताएंगे orally solve कर सकते हो लेकिन यह दियार देखिए 1 से लेके 20 तक table आप लोगो confirm होना चाहिए 2nd 1 से लेके 20 तक square एक से लेके 20 तक square आप लोगो school time में ही याद करा दिया गया होगा तो फिर से आप लोग रिकॉल कर लीजेगा एक से लेके 20 तक square इसके बाद कैसे square निकालोगी बिलकुर orally बताएंगे जैसे मालो 75 का square निकालना हो तो हम orally बताएंगे 56 to 5 होता है वो कैसे discuss करेंगे discuss करेंग next आप लोग 1 से लेके 20 तक cube यानि एक से लेके 20 तक cube आप लोग यानि घन करना सिखेंगे यह पहले से आप लोग याद करेंगा क्योंकि जब हम लोग simplification अभी तो percentage start करेंगे percentage discuss करेंगे जब starting से number system पे आएंगे तो सबसे पहले simplification में आप लोगो square निकालना हुआ cube निकालना हुआ कि भी slabus में देखोगे cube root दिया गया है तो cube root का मतलब cube भी आ सकता square root यह सब हम लोग basic calculation के technique समझेंगे उसके लिए सारी चीज़े आप लोगो confirm होना चाहिए तो चलिए next class में हम लोग I hope conversion आप लोगो सभी को clear होगा next class में हम लोग comparison percentage और कुछ बैतरीन question के साथ मिलते हैं सब दक के लिए thank you